तो welcome to my channel guys. आज हम लोग बात करने वाले हैं armature के बारे में। armature क्या होता है, कैसे इसका यूज़ करते हैं और मूवमेंट देने में ये कैसे हम लोगों को हेल्प करता है, उसके बारे में टोटल टू टोटल ये डिस्कस होने वाला है इस वीडियो में। ओके, देखो, अगर आप शिफ्ट ए करते हो तो यहाँ पे armature, यहाँ पे दिख रहे हो ऐसा अगर आता है शिफ्ट ए करने के बाद, यहाँ पे armature, यहाँ पे फ्रंट लाने के लिए दिख नहीं रहा है, इसमें armature है बट आपको दिख नहीं रहा है। एक ऑब्जेक्ट में जब भी armature डालते हैं तो आपको नहीं दिखता है वो चीज़, because वो बैकवर्ड रहता है। तो उसे हमको फ्रंट में लाने के लिए क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे ऑब्जेक्ट डाटा प्रॉपर्टीज़ में यहाँ पे ऐसा बना हुआ रहेगा, वहाँ पे जाना है आपको। ओके, व्यूपोर्ट डिस्प्ले में जाना है और यहाँ पे इन फ्रंट कर देना है, ठीक है, ऐसा। तो ये जो मेस है, कोई भी ऑब्जेक्ट का अगर, अ, रहता है तो उसमें इन फ्रंट करना ज़रूरी इसलिए हो जाता है because जब तक आपको armature अच्छे से दिखेगा नहीं तब तक आप उसका अच्छा से यूज़ नहीं कर पाओगे और कहाँ पे आपका armature, armature को प्लेस करना है वो चीज़ आपको अच्छे से नहीं कर पाओगे। So that's why in front आप क्लिक कर दोगे यहाँ पे। अगर नेम आपको जानना है तो यहाँ से क्लिक कर दोगे तो बोन का भी मैंने कुछ नेम नहीं दिया है, ठीक है। यहाँ पे एक, यहाँ पे इतने तरीका से यहाँ पे बोन को आप ये कर सकते हो, जैसे कि ये बहुत ही बड़ा बोन दिखता है, ठीक है। तो जब भी एनिमेट करते हैं हम लोग तो ये बोन ज़्यादा यूज़फुल नहीं होता because ये बहुत ज़्यादा ज़्यादा जगह लेता है, इसीलिए कैसे इसी इसी इसीलिए हम लोग दूसरा तरीका से बोन को यूज़, जैसे स्टिक यूज़ कर दिए तो देखो ये कितना छोटा सा जगह ले रहा है, ठीक है। यहाँ पे बोन अवेलेबल है, अगर आप यहाँ पे, अ, पोज मोड में जाओगे तो आपको इस चीज़ का फ़ायदा लगेगा। जब आप एनिमेट करना स्टार्ट करोगे तब इस चीज़ का फ़ायदा आपको बहुत ही ज़्यादा होगा। बी बोन, बी बोन ऐसा एक ऐसा रहता है, ऐसा दिखता है, ओके। यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट तरीका से आप इन्वेलप ऐसा दिखेगा, ओके। वायर एक पतला सा एक वायर ऐसा दिखेगा। इसका यूजेस बाद में जाकर के आप ज़्यादा करने वाले हो, ओके। ये इंट्रोडक्शन सेक्शन है, इसलिए ज़्यादा इसके बारे में डिस्कस हम लोग नहीं करेंगे, बट ये जान के रखिएगा कि ये डिफरेंट तरीका से भी ये दिख सकता है वो। अब इसको ये भी एडिट मोड में जाता है, अगर आप टैब क्लिक करोगे तो ये एडिट मोड में चला गया, अगर इसे ग्रैब करोगे तो ऐसा ग्रैब यहाँ पे ये चीज़ होगा। तो इसे बढ़ा सकते हो, घटा सकते हो, जो भी आप अपना करना चाहो वो इसको कर सकते हो। यहाँ से भी आप इसे क्या कर सकते हो, बढ़ा सकते हो और घटा सकते हो। तो अगर हम इसे यहाँ पे कर देते हैं इस चीज़ को, बस आप इसे समझने की कोशिश करना कि किस तरीक़ा से इसका प्रोसेस हो रहा है, तो ये अंडरस्टैंडिंग क्लियर हो जाएगा कि कैसे ये, आ, काम कर रहा है, ठीक है, तो आपको समझ में आने लगेगा, ओके। ये आपका हेड हो गया बोन का, ये आपका टेल हो गया बोन का। तो मैंने एडिट मोड पे ऐसा यहाँ पे इसको कर लिया, मतलब ये जितना इसका साइज़ था, अगर थ्री करता हूँ तो देखो ये पूरा मिडिल में है, मैंने इसका पूरा मिडिल में रखा हुआ है, ओके। देखो है ना, तो वन क्लिक किया मैंने नमपैड में तो ऑर्थोग्राफिक व्यू में यहाँ पे फ्रंट में मुझे दिखने लगा, और थ्री करेंगे तो साइड व्यू, तो ये क्यूब है इसलिए चारों साइड से एक ही तरीके से दिख रहा है।
अब आगे हम लोग बढ़ते हैं, ठीक है। अगर हम इसमें जाते हैं पोज मोड में, ओके, यहाँ से भी आप जा सकते हो, ऑब्जेक्ट मोड, एडिट मोड और पोज मोड। पोज मोड में जाते हैं तो आप अगर इसे हिलाओगे तो ऐसे ऐसे करके हिल रहा है, राइट, रोटेट कर रहे हैं तो ऐसे करके आपका रोटेट हो रहा है। अगर इसे रोटेट करोगे तो ऐसा कुछ रोटेट हो रहा है। अगर इसे ग्रैब करोगे तो ग्रैब करके मतलब क्या हो गया कि यहाँ से यहाँ उठा करके कहीं भी ले जा रहे हो, ठीक है। रोटेट का ऐसे रोटेट हो रहा है यहाँ पे इस तरीके से। अब अगर हम आगे बढ़ते हैं तो जिस तरीक़ा से इस बोन का मूवमेंट हो रहा है उस तरीक़ा से मैं चाहता हूँ कि ये भी क्यूब मेरा मूवमेंट करे, है ना। हम लोग बोन को इसीलिए यूज़ करते हैं बिकॉज इसको अगर हम अगर हम इसे ऑब्जेक्ट मोड पे ले जाते हैं और अगर इसे इसे हम ग्रैब करते हैं, इसे रोटेट करना चाहते हैं तो रोटेट रोटेट होगा नहीं होगा रोटेट ना, देखो ऐसे रोटेट हो रहा है। बट मैं चाहता हूँ कि जिस तरीके से ये बोन रोटेट हो रहा है उस तरीके से रोटेट हो। That's why we use bone. हम लोगों का जिस तरीके से बॉडी फंक्शन करता है, हम लोगों का एक स्ट्रक्चर है, उसको जो जितना भी स्किन है या फिर जितना बॉडी का पार्ट है उसे एक ये देने के लिए, इसको सहारा देने के लिए बोन का यूज़ होता है। उसी तरीक़ा से ये सेम टू सेम उसी तरीक़ा से ये फंक्शन करता है, ओके। और अगर इस चीज़ को, ठीक है, इसको यहाँ पे इसे क्लिक करें, इसे क्लिक किए और इसे क्लिक किए, ओके, और यहाँ पे कंट्रोल और पी किए, पेरेंट, इसको क्या बोलते हैं, कंट्रोल पी का मतलब क्या हुआ, सेट टू पेरेंट। अगर हम कंट्रोल पी करते हैं तो यहाँ पे सेट पेरेंट टू क्या करेंगे, यहाँ पे देखो ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट का मतलब ये हो गया कि सिर्फ और सिर्फ ऑब्जेक्ट के साथ ये पेरेंट होगा, ओके। और यहाँ पे हम लोग करेंगे with automatic weight. Automatic weight इसलिए करेंगे कि देखो अगर इसका जो यहाँ से यहाँ तक का जो बॉडी होगा, इसका जो इसका इस मेस का जो वेट होगा इस इस पे आ जाना चाहिए और इसका जो वेट होगा वो यहाँ पे आ जाना चाहिए। तो कौन सा पार्ट को कहाँ ये ऑटोमेटिकली क्या करेगा कि सारा का सारा जो इसका वेट रहेगा वो क्या करेगा, बोन उठाएगा। जैसे कि एक घर रहता है, घर का पूरा का पूरा जो वज़न रहता है, आप पूरा चीज़ को घर का पूरा संभाले रहता है, वो कौन रॉड संभालता है, उसी तरीक़ा से ये भी उसी तरीक़े से फंक्शन करेगा। जिस तरीक़ा से रॉड होता है पूरा का पूरा छत को संभाले रखता है, उसी तरीक़ा से ये भी पूरा का पूरा जो ये स्किन है वो उसको संभाले हुए रखेगा। बस वैसे सेम टू सेम आप समझ सकते हो, ओके। और ये चीज़ को आप कैसे करोगे, पहले इसे सेलेक्ट करोगे, उसके बाद इसको सेलेक्ट करोगे, उसके बाद कंट्रोल पी अगर दबाओ दबाओगे, कंट्रोल पी, ओके, तो आपको ऐसा खुल करके आएगा। ऑब्जेक्ट अगर क्लिक करोगे तो सिर्फ और सिर्फ ऑब्जेक्ट होगा, और लेकिन यहाँ पे विथ ऑटोमेटिक वेट करना है, इसका ज़्यादा यूजेस मैं बाद में बताऊंगा, ओके। और यहाँ पे कंट्रोल और टैब अगर दबाओगे तो ऐसा कुछ दिखेगा। वन करते हैं और अगर इसे हम देखो रोटेट करते हैं तो ऐसा रोटेट ये होने लगा, ओके। जिस तरीक़ा से अगर बोन का मूवमेंट रहेगा उसी तरीक़ा से अब ये ये आपको क्या करना पड़ेगा, इसको मूवमेंट देने का ज़रूरत नहीं है। आप सिर्फ जिस तरीक़ा से बोन मूव कराओगे उसी तरीक़ा से आपको ये टोटल का टोटल मूवमेंट होगा। आई थिंक क्लियर हो रहा है, समझ में आ रहा है, ज़्यादा हार्ड नहीं है इस चीज़ को। ये फर्स्ट है इसीलिए मैं बहुत ही आराम से जा रहा हूँ, बिकॉज आपका क्लियर अंडरस्टैंडिंग हो जाए।
armature को लेकर के किस तरीके से ये फंक्शन करता है। ओके, अब ये चीज़ समझ में आ गया होगा। तो ये तो जिस तरीके से हम आप बोलोगे कि ये जो है इस तरीके से तो डायरेक्टली मैं ऑब्जेक्ट को भी ऐसे मूव करा सकता था ऐसे, तो इसका बोन का क्या ज़रूरत है। अब इसका मैं फ़ायदा दिखाता हूँ कि क्या है। अब इसको एडिट मोड में ले जाओ और यहाँ से ग्रैब करके एक, एक क्या करो, ऐसे यहाँ पे इसको यहाँ पे ले जाओ, इसको एक्सट्रूड करो, ई से एक्सट्रूड होता है, ठीक है, ई से एक्सट्रूड होता है और जेड डायरेक्शन में मैं इसको चाहता हूँ कि चलो इसको दो ठो बोन में डिवाइडेड कर लेते हैं। क्लियर है? ओके, अब दो पार्ट में डिवाइड कर लिए इसको। मैंने बताया था ऑब्जेक्ट मोड में जाना है, ठीक है, टैब दबा करके आप जा सकते हो। इसको पहले सेलेक्ट करना है और फिर इसको सेलेक्ट करना है और कंट्रोल पी करना है विथ ऑटोमेटिक वेट करना है। अब इसका, अब इसको पोज मोड में देखो, बोन का जब भी फंक्शन करेगा ना, बोन तभी एक्टिव रहेगा या तभी काम करेगा बोन का जब आपका पोज मोड में रहेगा। ऑब्जेक्ट मोड में रहेगा तब नहीं बोन फंक्शन करेगा, ठीक है, और एडिट मोड में रहेगा तब तो नहीं करेगा। और पोज मोड में रहेगा तो बोन किस पे असाइंड है, क्या हो रहा है उसका मूवमेंट से, क्या फ़ायदा दे रहा है बोन, वो इसका पोज मोड में ही देख सकते हो। ओके, अब देखो इसका मूवमेंट ऐसे हो गया, ठीक है, आ रहा समझ में? तो देखो इसका जो मूवमेंट है आपको इसके अकॉर्डिंग आप मूवमेंट कर सकते हो। ये बोन का मूवमेंट ऐसे हो गया और ये बोन उससे कनेक्टेड है, ये बोन जो है ये आपका मेन बोन है, उससे कनेक्टेड ये बोन है, इसके ऊपर ले जाओगे तो वो कनेक्टेड रहता है, ये बोन से ये बोन कनेक्टेड रहता है, इसको डिस्कनेक्ट भी कर सकते हैं। इसके बारे में हम लोग बाद में डिस्कस करेंगे जब ज़्यादा हम लोग हाई में जाएंगे तो। तो ये छोटी सी बात आपको समझ में आ रही है कैसे ये बोन फंक्शन कर रहा है। आप छोटा सा इस पार्ट को मूवमेंट करके आप देख सकते हैं, इसका यूज़ करके देख सकते हैं, तो आपके लिए बहुत ही चीज़ें आसान हो जाएगी। अगर आप फिर से एक हम एक काम करते हैं, ओके, ऑब्जेक्ट मोड में चले गए, ठीक है, बोन को सिर्फ सेलेक्ट किए, एडिट मोड में चले गए, इसे हम की काम करते हैं, इसको ग्रैब करके इसको छोटा कर लेते हैं, है ना, इसे ग्रैब करके मैं छोटा कर लेता हूँ, इसे ग्रैब करके मैंने छोटा कर, फिर से मैंने एक्सट्रूड किया जेड डायरेक्शन में, एक यहाँ पे एक्सट्रूड किया, फिर मैंने यहाँ एक यहाँ एक्सट्रूड, एक्सट्रूड किया। अब इसे टैप करके फिर से इसे क्या करना है कि हमेशा जो इसका वेट है उसको यहाँ पे असाइन करना है। अब इसे ये करना है। अब देखो इसका जो देखो इतना दूर का, अब क्या किया, ये पूरा का पूरा जो वज़न है वो पूरा का पूरा सिर्फ एक बोन पे नहीं डिवाइडेड हुआ, ये चार बोन पर डिवाइडेड हो जाएगा। मीन्स यहाँ से जो यहाँ का पार्ट होगा उसको आप अगर देख सकते हो, अगर इसको देखना है आपको कि कहाँ पे क्या चीज़ हो रहा है, ठीक है, उसको मैं नेक्स्ट वीडियो में I think ज़्यादा अच्छा से समझ में आएगा उसमें। अभी इत-, इतने डिस्कस करते हैं इसमें। देखो इसका मूवमेंट सिर्फ और सिर्फ देखो जितना इस वज़न जो ले पा रहा होगा ना उतना ही दूर का इसका मूवमेंट हो रहा होगा।
इसको जब हम लोग ऑटोमेटिक वेट में जाएंगे उस समय से डिस्कस करेंगे कि किसका ज़्यादा कहाँ पे इस बोन का कितना दूर तक वेट जा रहा है, उस चीज़ के उसमें डिस्कस करेंगे। ओके, अब यहाँ से अगर इसका मूवमेंट कराए देखो इतना मूवमेंट होगा, और इसका अगर मूवमेंट कराए तो यहाँ पे ऐसा मूवमेंट होगा। तो आई थिंक क्लियर अंडरस्टैंडिंग हो रही होगी कि बोन कैसे फंक्शन करता है और किस तरीके से इसका प्रोसेस होता है। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं जहाँ पे थोड़ी सी और भी हाई चीज़ें इससे मिलेंगी। Okay, thank you so much.